अराजकता तो Bangladesh में मची है ना, मगर उसके बहाने भारत में क्यों माहौल बिगाड़ने की कोशिश की जा रही है? भारत के गरीबों को क्यों निशाने पर लिया जा रहा है? सबसे बड़ी बात, भाजपा सांसद आखिर भारत में तलवारें रखने के लिए क्यों नसीहत दे रही हैं? वो नहीं चाहते कि तू खबर की तह तक पहुँच, क्योंकि खबरों की इन्हीं गहराइयों में छिपा है राजनीति का असली खेल। न्यूज़ चक्र, खबर की गहराइयों को टटोलता। आज न्यूज़ चक्र में एक नहीं दोस्तों, दो मुद्दे होंगे। मुद्दा नंबर एक, क्या Bangladesh के सहारे भारत में अराजकता मचाने की साजिश है? और मुद्दा नंबर दो, Vinesh phogat, क्या Indian Olympic Association ने या भारतीय ओलंपिक संघ ने Vinesh phogat का साथ छोड़ दिया? और मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ दोस्तों, वो जरूर सुनिएगा, मगर सबसे पहले मैं बात करने जा रहा हूँ Bangladesh की। इसमें दो राय नहीं है कि Bangladesh में हिंदुओं को निशाने पर लिया गया है। मैं ये बात बार बार कहता रहा हूँ, कम से कम 27 जिलों में कई जगहों पर हिंदुओं को निशाने पर लिया गया है। मगर आज मैं आपके सामने चंद सवाल रखना चाहता हूँ। आखिर क्या वजह है कि यहाँ भारत के अंदर झूठे वीडियोस का प्रचार प्रसार किया जा रहा है? क्या वजह है कि संस्कारी पॉलिटिकल पार्टी के जो समर्थक हैं वो हजारों की तादाद में नहीं, लाखों की तादाद में, मिलियंस की तादाद में झूठे वीडियोस का प्रचार प्रसार कर रहे हैं? और मैं मिलियन शब्द का क्यों इस्तेमाल कर रहा हूँ दोस्तों? क्योंकि वीडियो एक व्यक्ति जारी करता है, मगर उससे कम से कम 10 लाख लोग देख रहे हैं। झूठे वीडियोस जिसका कोई नाता Bangladesh के साथ नहीं है, जो पहले के वीडियोस हैं, मगर यह बताया जा रहा है कि देखो किस तरह से हिंदुओं को अपमानित किया जा रहा है। और हो यह रहा है दोस्तों, उसका परिणाम यहाँ भारत पर दिख रहा है। आप जानते हैं ये व्यक्ति कौन है जेल के अंदर? इसका नाम है पिंकी चौधरी। इसने क्या किया था आपको जानते हैं? ये गाजियाबाद में जाता है, कुछ गरीब मुसलमानों की झुग्गी झोपड़ियों पर हमला बोल देता है। इसने बुजुर्ग मुसलमानों की पिटाई की, वहाँ मौजूद लोगों की बुरी और बेरहमी के साथ पिटाई की। नतीजा, उत्तर प्रदेश पुलिस को सक्रिय होना पड़ता है और बयान जारी करना पड़ता है कि जिन गरीबों पर इस आदमी ने निशाना साधा था वो बांग्लादेशी नहीं थे। इस व्यक्ति ने कानून को अपने हाथ में लिया और वहाँ बसे गरीब मुसलमानों पर हमला किया। सुनिए पुलिस उस पूरी घटना के बारे में क्या कह रही है।
कल दिनांक 9 अगस्त को देर शाम साढ़े सात आठ बजे के करीब थाना क्षेत्र मधुबन बापूधाम के अंतर्गत गुलधर रेलवे स्टेशन के पास फ्री होल्ड जमीन पे आ, कुछ झुग्गियों में लोग निवास कर रहे थे। तो वहाँ पे हिंदू रक्षा दल के अध्यक्ष पिंकी चौधरी अपने 15-20 समर्थकों के साथ पहुंचकर उनके ऊपर बांग्लादेशी होने का आरोप लगाते हुए उनके साथ मारपीट करने लगे तथा उनकी झुग्गियों में तोड़फोड़ करने लगे। आ, इस प्रकरण में आ, कुछ लोगों को चोटें भी आई हैं तथा झुग्गियां भी क्षतिग्रस्त हो गई हैं।
उक्त पूरे प्रकरण में जांच के दौरान ये भी तथ्य संज्ञान में आया कि रह रहे लोग, निवास कर रहे लोग में से कोई भी बांग्लादेशी नहीं था। उस पूरे प्रकरण का संज्ञान लेते हुए हिंदू रक्षा दल के अध्यक्ष पिंकी चौधरी तथा उनके समर्थकों के विरुद्ध सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकृत किया जा रहा है तथा अग्रिम वैधानिक कार्रवाई सुनिश्चित की जा रही है।
आपको क्या लगता है दोस्तों, यह महज अपवाद है, यह एक्सेप्शन है? बिल्कुल नहीं। मैं आपको बतलाना चाहता हूं, यह है आपकी स्क्रीन पर Kangna Ranaut. Kangna Ranaut ने Bangladesh के बहाने भारत में तलवार रखने की नसीहत दे डाली। यह तो सरासर मूर्खता है ना। तनाव Bangladesh में हो रहा है, अराजकता Bangladesh में और हम माहौल बिगाड़ रहे हैं भारत का। फिर आखिर क्या वजह है कि Kangna Ranaut भारत के अंदर तलवार रखने की वकालत कर रही हैं? उनका क्या बयान है, मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। शर्मनाक बयान है आपकी स्क्रीन पर। शांति कोई हवा या सूरज की रोशनी नहीं है जिसके बारे में आप सोचते हैं कि यह आपका जन्मसिद्ध अधिकार है और यह आपको मुफ्त में मिलेगी। महाभारत हो या रामायण, दुनिया के इतिहास में सबसे बड़ी लड़ाई शांति के लिए लड़ी गई। अपनी तलवारें उठाएं और हर युद्ध शैली का अभ्यास करें। अगर ज्यादा नहीं तो हर दिन आत्मरक्षा के लिए 10 मिनट का समय दें। विश्वास में समर्पण करना प्रेम है, परंतु भय में समर्पण करना कायरता है। इसराइल की तरह अब हम भी चरमपंथियों से घिर गए हैं। हमें अपने लोगों और अपनी भूमि की रक्षा के लिए तैयार रहना चाहिए। साफ तौर पर यह तैयारी की बात कर रहा है। मैं भारत सरकार से पूछना चाहता हूं, विदेश मंत्रालय से पूछना चाहता हूं, क्या भारत पर कोई खतरा है? क्या भारत पर कोई हमला होने वाला है? क्या उस हमले के बाद भारतीय नागरिकों के अधिकार जो हैं वो रौंद दिए जाएंगे? यह सवाल किया जाना चाहिए। यह मोहतरमा Bangladesh के बहाने यह अराजकता क्यों मचा रही हैं? और ये सांसद हैं, कोई दो रुपल्ली ट्रोल नहीं है, मगर इस तरह की बयानबाजी कर रही हैं। आपको दो तस्वीरें मैंने दिखाई, Kangna Ranaut और पिंकी चौधरी। ये दोनों एक ही ख्याल के हैं। इनका मकसद है कि भारत के अंदर तलवार की बात करो, हिंसा की बात करो और भारत का माहौल बर्बाद करो। सबसे बड़ी बात, एक तरफ भाजपा के सांसद इस तरह के जहरीले बयान दे रहे हैं, दूसरी तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र modi को उनकी जिम्मेदारी से बचाया जा रहा है। उसके लिए आपको मिलना होगा Anurag thakur से। इन्होंने क्या बयान दिया कुछ देर बाद, मगर जैसा कि मैं आपको लगातार बता रहा हूं कि अराजकता Bangladesh में है, मगर माहौल को यहां भारत में बिगाड़ने की कोशिश की जा रही है। फेक न्यूज भारत से उभर रही है। मैं एक बात स्पष्ट कर दूं, मैं आपसे बार बार कह रहा हूं, Bangladesh में हिंदुओं पर निशाना साधा गया है, मगर उसके बहाने हम अपने देश का माहौल बर्बाद नहीं कर सकते। देखिए किस तरह हिंदू सड़क पर उतरे हैं और हरे राम हरे कृष्ण के नारे लगा रहे हैं। और ये सड़क पर क्यों उतरे हैं? क्योंकि Bangladesh के 27 जिलों में हिंदुओं को निशाने पर लिया गया है, उनके परिवारों को निशाने पर लिया गया है। देखिए किस तरह से नारे लगाए जा रहे हैं।
मगर क्या इन तस्वीरों के जरिए हम भारत का माहौल बर्बाद करेंगे? क्या हम देश विरोधी ताकतों की साजिश को कामयाब होने देंगे? एक एक करके मैं आपके सामने तस्वीर रख रहा हूं। सबसे पहले दोस्तों, यहां पर आवामी लीग की एक लीडर है जिनका नाम है अफसाना एबाद टिक्की। उनकी पिटाई की जा रही है, उन पर दबिश डाली जा रही है, उन पर ज्यादती हो रही है। मगर यह तस्वीर यह कहकर वायरल की जा रही है कि यह एक हिंदू महिला है और देखिए किस बेरहमी के साथ इसकी पिटाई की जा रही है। आप जानते हैं ये जो महिला है जिनका नाम है अफसाना, इनकी तस्वीर वायरल है इस वक्त। संस्कारी पॉलिटिकल पार्टी के प्रचार तंत्री नहीं, कई विदेशी पत्रकार भी इस झूठ का प्रचार प्रसार कर रहे हैं कि देखो किस तरह से हिंदू महिला के साथ अपमान किया जा रहा है। आपको यहां पर साजिश नहीं दिखाई दे रही है। सबसे बड़ी बात, जब इसका नाम अफसाना है तो फिर यह क्यों कहा जा रहा है कि यह हिंदू महिला है? मैं आपको बतलाना चाहता हूं, अफसाना का वीडियो इस वक्त वायरल है। हकीकत यह है कि अफसाना एक मुस्लिम है, आवामी लीग की सपोर्टर है, यानी sheikh hasina की पार्टी की सपोर्टर है। इसीलिए भीड़ इनको निशाने पर ले रही है, जो गलत है, नहीं होना चाहिए। मगर झूठ यह फैलाया जा रहा है कि हिंदू महिला को निशाना साधा जा रहा है। अब मैं आपको एक और तस्वीर दिखाता हूं दोस्तों। यह तस्वीर देखकर यह वायरल किया जा रहा है कि देखो वहां की पुलिस किस तरह से हिंदुओं की पिटाई कर रही है। अब यह हिंदू नहीं है, यह वहां कोई चोर है। अब यह चोर पकड़ा गया है Bangladesh में और उसकी पिटाई हो रही है। मगर व्यापक पैमाने पर यह बताया जा रहा है कि देखो बांग्लादेशी पुलिस वहां के हिंदुओं पर दमन कर रही है। मैं एक बात स्पष्ट कर दूं, हिंदुओं पर अत्याचार हो रहा है, मगर आपको झूठी तस्वीर, झूठे वीडियोस का सहारा क्यों लेना पड़ रहा है? बताइए, झूठ का सहारा क्यों लेना पड़ रहा है? और मैं आपको बतलाना चाहता हूं, इस साजिश में कई विदेशी पत्रकार भी शामिल हैं। मसलन ये कोई डैनियल बॉडमैन है जो नेशनल टेलीग्राफिक में काम करते हैं। वो ये झूठी खबर चला रहे हैं जो ये कह रहे हैं कि when the ideology of the Muslim Brotherhood Jamaat Islami takes over a society, violence against religious minorities is always the result. इसमें आधा सच है। सच क्या है मैं आपको बताता हूं कि जब जमात इस्लामी समाज में प्रवेश कर लेती है तो माइनॉरिटीज पर हमला होता है, यह बात सही है, मगर जिस वीडियो का सहारा लिया जा रहा है वो झूठ है। यहां पर एक चोर की पिटाई पुलिस कर रही है, यहां हिंदू की पिटाई नहीं की जा रही है। और इस आदमी की देखा देखी यहां पर संस्कारी पॉलिटिकल पार्टी का जो प्रचार तंत्र है इस झूठ का प्रचार प्रसार कर रहा है। क्यों? ढेरों मिसालें दोस्तों। ये कोई कलिंग है आर्यन ओडिशा से, इस झूठ का प्रसार कर रहे हैं। ये कोई विसेग्राड 24 है, कोई न्यूज एजेंसी है, वो भी इस झूठ का प्रचार प्रसार कर रही है।
आप लोग इस बात को क्यों नहीं समझ रहे हैं? कुछ लोग Bangladesh का सहारा लेकर भारत का माहौल बिगाड़ना चाहते हैं, हमारे सांप्रदायिक ताने को बर्बाद करना चाहते हैं। कुछ लोग अपनी गंदी राजनीतिक रोटियाँ सेकना चाहते हैं और आपको समझना पड़ेगा क्यों? क्योंकि दुनिया के एक हिस्से की यह साजिश है कि भारत के माहौल को बर्बाद किया जाए। उनकी साजिश है। क्या आप उस साजिश को कामयाब होने देंगे? और सबसे बड़ी बात, क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र modi की कोई जवाबदेही नहीं आपके स्क्रीन पर Anurag thakur? Rahul gandhi पर दोष मढ़ रहे हैं। अरे अगर हिंदुओं पर हमला हो रहा है तो प्रधानमंत्री क्या कर रहे हैं? क्या उनकी कोई जवाबदेही नहीं है? क्या उन्हें कड़ाई से कुछ नहीं करना चाहिए? सबसे बड़ी बात, भाजपा तो यह दावा करती थी ना कि पापा ने वॉर रुकवा दी। अगर पापा ने वॉर रुकवा दी तो हिंदुओं पर हमला क्यों नहीं रुकवा पा रहे हैं? अगर पापा ने वॉर रुकवा दी तो Bangladesh में तख्ता पलट को क्यों नहीं रुकवा पाए? क्योंकि sheikh hasina भारत की दोस्त रही हैं, हमारी साझेदार रही हैं, उनका जाना भारत के सामरिक हितों के लिए गलत है। मगर हां, उनका जो अंदाजे बयां वो एक तानाशाह का हो गया था, उसकी कभी तारीफ नहीं की जा सकती है। सबसे बड़ा सवाल, अगर पापा वॉर रुकवा सकते हैं तो हिंदुओं की रक्षा क्यों नहीं कर सकते? अगर पापा वॉर रुकवा सकते हैं तो sheikh hasina के तख्ता पलट को क्यों नहीं रोक पाए? जवाबदेही तय कीजिए। समाज के अंदर अराजकता मत मचाइए, हकीकत यह है और इसके अलावा कुछ नहीं। दोस्तों, यह तो चर्चा थी Bangladesh की, मगर दूसरी खबर जो आ रही है ना वो बहुत चिंताजनक है। भारतीय ओलंपिक संघ और पीटी उषा ने Vinesh phogat का साथ छोड़ दिया है। उनका एक बयान जारी हुआ है कि जो 100 ग्राम से ज्यादा इनका वजन सामने आ गया था, जिसकी वजह से वो फाइनल नहीं खेल पाई, उन्हें गोल्ड मेडल नहीं मिल पाया, कम से कम सिल्वर भी नहीं मिल पाया। इसका दोष जो है Indian Olympic Association के चीफ मेडिकल ऑफिसर पारदीवाला का नहीं है, दोष है Vinesh phogat का और दोष है उनके सपोर्टिंग स्टाफ का। अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, जब आप इस तरह के बयानात देंगे तो भारत का पक्ष कैसे मजबूत होगा? Vinesh phogat लगातार कह रही थी कि मेरे साथ जो लोग जा रहे हैं वो मेरे खिलाफ साजिश कर सकते हैं, मेरे खाने में कुछ मिला सकते हैं। पीटी उषा और इंडियन ओलंपिक संघ ने इस बात की पुष्टि कर दी है कि वो Vinesh phogat के खिलाफ काम कर रहे हैं। एक बहादुर लड़की जिसने साबित किया कि वो लगातार लड़ती रहेंगी। जंतर मंतर पर उन्हें घसीटा गया था। उनके बारे में इस व्यक्ति बृजभूषण शरण सिंह ने मंथरा शब्द का इस्तेमाल किया था। यह तक कहा था खोटा सिक्का है, यह तक कहा था कि 10-10 रुपए में मेडल्स मिलते हैं, मगर बावजूद इसके लड़की लड़ी, इसने जापान की वर्ल्ड नंबर वन खिलाड़ी को हराया।
सेमीफाइनल में एक और बड़ी खिलाड़ी को हराया और फाइनल खेलने वाली थी। सिर्फ 100 ग्राम्स की वजह से इनका सपना चकनाचूर हो गया। मगर आज भारतीय ओलंपिक संघ कह रही है कि गलती Vinesh phogat और उनके सपोर्ट स्टाफ की है। उनका क्या बयान आया दोस्तों आपकी स्क्रीन पर। Indian Olympic Association stressed that the responsibility of weight management in sports like wrestling, weightlifting, boxing and judo lies squarely with each athlete and their personal coaching team. The IOA made it clear that the athletes and their coaches are accountable for ensuring that they meet the required weight categories in these sports, IANS quoted. The Indian Olympic Association President PT Usha has clarified that the responsibility of weight management of athletes in sports like wrestling, weightlifting, boxing and judo is that of the athlete or her coach. गौर कीजिएगा, and not of the IOA appointed chief medical officer Doctor Dinshaw Pardiwala. यानी कि डॉक्टर दिनशॉ पारदीवाला को बचाना है, हम्म, तो दोष मढ़ा जा रहा है Vinesh phogat पर। क्या ऐसे में उम्मीद की जा सकती है कि पीटी उषा या आईओए भारतीय खिलाड़ियों की नुमाइंदगी करेंगे? जब आप सार्वजनिक तौर पर, सार्वजनिक तौर पर यह कह रहे हैं कि दोष Vinesh phogat का है। अरे वो लड़की तो लड़ी, उसे तुमने गालियाँ दी, जब उसे गाली दी जा रही थी तो उसके साथ सांत्वना के लिए प्रधानमंत्री तक सामने नहीं आए। हां, यह बात अलग है कि जब Vinesh phogat को मेडल मिला था इससे पहले, तब तमाम खिलाड़ियों को प्रधानमंत्री ने अपने घर बुलाया था, मगर आज उसके साथ कोई नहीं है। याद कीजिएगा जब Vinesh phogat ने जापानीज नंबर वन को हराया था, प्रधानमंत्री चुप थे। जब वो सेमीफाइनल में पहुँचे, प्रधानमंत्री चुप थे। जब वो फाइनल में पहुँची, प्रधानमंत्री चुप थे। प्रधानमंत्री कब बोले? जब वो अयोग्य करार दे दी गई 100 ग्राम की वजह से। प्रधानमंत्री, क्या ऐसे में आप अपने आप को खिलाड़ियों के हितैषी बता सकते हैं? जब उन्हें सफलता मिल रही थी तब आप चुप थे। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, हमारे क्रिकेटर की एक उंगली में चोट लग जाती है, आप ट्वीट करते हैं। वर्ल्ड कप क्रिकेट में भारत हर मुकाबला जीत रहा था और प्रधानमंत्री एक एक ट्वीट कर रहे थे, मगर हमारी Vinesh phogat ने वर्ल्ड नंबर वन को हरा दिया, प्रधानमंत्री चुप। सेमीफाइनल में पहुँची, प्रधानमंत्री चुप। फाइनल में पहुँचे, प्रधानमंत्री चुप। मैं समझना चाहता हूँ क्यों। सबसे शॉकिंग, इनका जो पूरा चाटुकार प्रचार तंत्र है बॉलीवुड में, सब चुप हैं Vinesh phogat के मुद्दे पर, कोई कुछ नहीं बोल रहा है। शर्म इनको मगर आती नहीं, मगर इस मंच पर हम ये सवाल लगातार उठाते रहेंगे। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।